तो आज हम आपका हिंदी व्याकरण में पाठ चौदह मुहावरे पढ़ेंगे, है ना। जब आ, क्या होता है, जब हम बातचीत करते हैं तो कभी-कभी हमारे मुख से क्या होता है, कुछ ऐसे वाक्य निकल जाते हैं जिनका क्या एक विशेष अर्थ होता है। आ, आ, उनके शाब्दिक अर्थ का महत्व नहीं होता, वरन उनका विशेष अर्थ या महत्व होता है। ऐसे वाक्यों वाक्यों या वाक्यांशों को आ, हम क्या कहते हैं, मुहावरे कहते हैं। जैसे कि शब्दों का ऐसा समूह जिसका कुछ विशिष्ट अर्थ निकले, उन्हें हम क्या कहते हैं, मुहावरे कहते हैं। जैसे मैंने बोला खून खोलना, खून खोलने का अर्थ ये नहीं कि हमारा खून उबल रहा है, है ना। इसका अर्थ होता है, इस शब्दों में जो प्रकट हो रहा है, बल्कि इसका अर्थ होता है बहुत ज़्यादा क्रोध करना, है ना, क्रोध करना, है ना। जैसे कि मैंने बोला हाथ बटाना, है ना, तो हाथ बटाना मतलब अपने हाथों को नहीं बांटना, बल्कि क्या होता है, किसी की मदद करना। तो इनका क्या होता है, एक विशेष महत्व होता है। यहाँ पर मैं कुछ मुहावरे लिखूंगी, फिर हम उनका वाक्य में प्रयोग करेंगे। जैसे कि आप हम लेते हैं एक आँख फेरना, आँख फेरना। आँख फेरने का मतलब ये नहीं कि हमने आंखें वो कर ली, मतलब कि आँख फेरना मतलब बदल जाना, है ना। क्या हो जाता है इसका, बदल जाना, ठीक है। बदल जाना में आपका बदल जाना हो जाएगा। तो अब इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे तो हम कैसे लिखेंगे कि जब मुझ पर मुसीबत आई तो जो मेरा मित्र था, आ, मतलब या जो मेरे मित्र थे, है ना, उन्होंने क्या करी, आंखें फेर ली। आप इस तरह से इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे, है ना। फिर आपका दूसरा है इसमें आप लोग आँख का तारा, है ना, आँख का तारा। आँख का तारा में आँख आँख में स्टार नहीं है, मतलब कि इसका मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रिय होना, है ना। तो इसको लिखेंगे हम क्या, बहुत प्रिय होना, प्रिय होना, ठीक है। तो मतलब अब इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे, क्या करेंगे, राम अपने माता पिता की आंखों का तारा है। इस तरह से हम इनका वाक्य में प्रयोग भी करेंगे, है ना। फिर आपका तीसरा आप लोगों लोगे आसमान सिर पर उठाना, ठीक है, आसमान सिर पर उठाना, है ना। इसका मतलब ये नहीं कि आप सिर पर सच में आसमान उठा रहे हो, है ना। इसका मतलब होगा कि बहुत अधिक आप लोग शोर करना, मतलब बहुत अधिक शोर करना, है ना, अधिक शोर करना, है ना। इसका मतलब ये होता है बहुत अधिक शोर करना, मतलब कि मैंने आपसे बोला ना कि इन वाक्यांशों का क्या होता है, एक विशेष अर्थ होता है, है ना। कि जो जो उसका मतलब, जैसे आसमान सिर पे उठाना, मतलब ये नहीं कि आप, आप आसमान सिर पे उठा रहे हो, इनका एक विशेष अर्थ होता है, मतलब कि बहुत अधिक शोर करना, ठीक है। आ, या फिर आकाश पाताल एक करना, आकाश पाताल एक करना, है ना। तो मतलब कि आकाश पाताल एक करना मतलब इसका मतलब क्या होगा, बहुत ज़्यादा प्रयत्न करना, मतलब अपने बहुत प्रयत्न करना, बहुत प्रयत्न करना करना, ठीक है। तो इससे क्या होगा, परीक्षा में प्रथम आने के लिए दिनेश ने आ, आकाश पाताल एक कर दिया, मतलब उसने बहुत ज़्यादा अपनी परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करी, बहुत प्रयत्न करा, तो इसको बोलेंगे आकाश पाताल एक करना, है ना। फिर है आग बबूला होना, आग बबूला होना, ठीक है। आग बबूला होने का मतलब क्या है कि मतलब आग में जलना नहीं होता, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा क्रोध करना, है ना। तो बहुत क्रोध करना, क्रोध करना, ठीक है। तो बहुत क्रोध करना, तो इसको आप बनाएंगे कि जैसे जब विनय खेल खेल में कपड़े फाड़ कर आया या गंदे कर कर आया तो उसकी माँ उसे देखकर क्या हो गई, बहुत आग बबूला हो गई। इस तरह के हम वाक्य बनाएंगे इनको, है ना। फिर आपका इसमें लेंगे हम उंगली पर नचाना, उंगली पर नचाना, है ना। उंगली पर नचाना में उंगली पे नाचना नहीं होता, बल्कि इसका मतलब होता है पूरी तरह से वश में करना। क्या होता है, पूरी तरह वश में करना, वश में करना, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है उंगली पर नचाना मतलब अपनी उंगली पे नहीं नाचना होता, उसका मतलब होता है पूरी तरह से वश में करना। तो हम इस तरह के जो शब्द होते हैं इनको क्या, इसको हम वाक्य बनाएंगे। तो राजू की चाची पूरे परिवार को अपनी उंगली पर नचाती है, इस तरह से भी हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है। फिर है आपका आ, कान पर जू ना रेंगना, है ना। कान पर, कान पर जू न रेंगना, है ना। तो इसका मतलब ये नहीं है कान पर जू रेंगना, सच में कान में जू रेंग रहा है ना। इसका मतलब होता है कि कोई प्रभाव ना होना, कोई प्र, प्रभाव ना होना, है ना। इसका मतलब ये होता है। सच में कहीं आप ये ना सोचे कि कान पर जू रेंग रहा है, इसका मतलब होता है कोई प्रभाव ना होना, है ना। या तो अध्यापिका ने उसे बहुत समझाया, किसी बच्चे को पढ़ाई के लिए बहुत समझाया, लेकिन उसके कान पे जू ना रेंगी। आप इस तरह से कोई भी वाक्य बना सकते हैं, इसका मतलब ये होता है, है ना। फिर आपका है घाव पर नमक छिड़कना, छिड़कना, घाव पर नमक, है ना, छिड़कना।
ना, घाव पर नमक छिड़कना मीन्स सच में घाव पर नमक नहीं छिड़का जाता। इसका अर्थ विशेष मैंने आपको बताया ना, इनका विशेष अर्थ होता है। तो घाव पर नमक छिड़कना मतलब दुखी दुखी जो है उसको और दुखी, अत्यधिक दुखी करना, मतलब उसे एक तो दुख है उसको और ज़्यादा दुखी करना, है ना। आ, मतलब दुखी को और अधिक दुखी करना, और अधिक दुखी करना, ठीक है। इस तरह से हम इनको लिखेंगे। फिर आपका इसमें नौवा है, इसमें घी के दिए जलाना, घी के सॉरी दिए जलाना, है ना। इसका घी के दिए तो ऐसे जलाते हैं, लेकिन घी के दिए जलाने का इसका मतलब ये नहीं है, इसका मतलब होता है खुशी मनाना, है ना, खुशी मनाना, ठीक है। जब आपको उसका मीनिंग पता होगा तो फिर आप इसका वाक्य में प्रयोग भी आराम से कर सकते हो, है ना। कई वर्ष के बाद जब दर्शन घर वापस लौट कर आया तो उसके परिवार ने, है ना, घी के दिए जलाए। या जब रामचंद्र जी चौदह वर्ष के बाद वनवास से लौटे तो पूरे जो अयोध्या थी उन्होंने अपने घर में घी के दिए जलाए। आप इस तरह से कुछ भी बना सकते हैं सेंटेंस, जब आपको उसका अर्थ पता होगा तो आप उसका वाक्य में प्रयोग कर सकते हो। ज़मीन पर पैर न पड़ना, ज़मीन पर पैर न पड़ना, है ना। इसका मतलब ये नहीं कि ज़मीन पर पैर नहीं पड़ रहे, इसका मतलब होता है अभिमान होना, मतलब अपने आप पे घमंड करना बहुत ज़्यादा, अभिमान होना, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, व्यापार में थोड़ी सी सफलता क्या मिली तो उसके पैर ज़मीन पर नहीं पड़ रहे हैं, मतलब वो खुश इतना हो गया कि मतलब थोड़ी सी सफलता मिलने पर भी वो अपने आप को, उनके जो उसके पैर है ज़मीन पर नहीं पड़ रहे हैं। इस तरह से आप इसको करेंगे। अब हम क्या करेंगे, अर्थ है, अर्थ के अर्थ के अनुसार आपको मुहावरा बनाना है, ठीक है। यदि मैंने बोला हरा देना, है ना, तो हरा देने का क्या मीनिंग बनेगा, कोई बताएगा मुझे? हरा देना किसी को, किस चीज़ में हरा देना, गेम में किस चीज़, तो क्या बोलेंगे, है ना। जैसे कि मैंने आपको एक वाक्य देती हूँ, झांसी की रानी ने अंग्रेजों को युद्ध के मैदान में हरा दिया था, तो आप इसका क्या बनाएंगे, तो मतलब उनके क्या मीनिंग बनेगा इसका, कौन सा मुहावरा बनेगा बताओ। दांत खट्टे करना, दांत खट्टे करना, है ना। इस तरह से भी हम उनको बना सकते हैं। फिर आपको दूसरा है इसमें माना जा, माना कि ज़ोर से भूख लगना, है ना। कई बार हम होते हैं ना, हम बोलते हैं कि हमें बहुत ज़ोर से भूख लगी है, ज़ोर से भूख लगना, तो आप कौन सा मुहावरा बोलोगे इस पर, ज़ोर से भूख लगी है। कई बार हम बोलते हैं ना, मम्मी पेट में चूहे कूद रहे हैं, तो इसका मतलब कौन सा मुहावरा बना, पेट में चूहे कूदना, पेट में चूहे कूदना, है ना, इस तरह से हो सकता है। फिर आपका होना क्रोधित होना, है ना, कोई क्रोधित है तो उसको कैसे बनाएंगे हम लोग, उसका मुहावरा क्या बनेगा, क्रोधित होना, ठीक है। वो क्रोधित हो रहा है तो उसका क्या बनेगा बताओ, आ, क्या बोलेंगे, लाल पीला होना, है ना, लाल सॉरी पीला होना, है ना। इस तरह से हम इनको वाक्य में इनका अर्थों में भी हम प्रयोग कर सकते हैं। फिर आप एक लेते हैं नाराज होना, है ना, इसका क्या मुहावरा बनेगा नाराज होने का, बताओ। नाराज होना हम क्या बोलते हैं, जैसे कोई हमसे नाराज होता है तो हम क्या कहते हैं, उसने मुंह फुला लिया, है ना, तो मुंह फुलाना, है ना, मुंह फुलाना, इस तरह से हो सकता है, है ना। फिर मैंने बोला कि बहुत परेशान करना, बहुत परेशान करना, तो इसका क्या बोलेंगे हम, उसने बहुत परेशान करा हमें, तो हम क्या बोलते हैं, उसने तो नाक में दम कर दिया, बोलते हैं ना हम लोग कई बार ऐसे आ जाता है मुंह में, तो नाक में दम करना, तो इसका क्या मुहावरा बनेगा, नाक में दम करना। देखो बन गया आराम से, है ना। जैसे कि मना करना, है ना, मना करना, तो मैंने बोला मना करा है, है ना। कई बार ऐसा होता है कि आपके दोस्त ने आपसे कोई चीज़ मांगी है और आप उसे नहीं दोगे तो आप क्या करते हो, अंगूठा दिखाते हो ना, है ना। तो अंगूठा दिखाना मीन्स मना करना, है ना। तो इस तरह से मुहावरा भी बन सकता है, है ना। तो क्या होता है, अंगूठा दिखाना, है ना, इस तरह से, है ना। फिर ऐसा होता है कि आपका कई बार होता है, हम बोलते हैं शाबाश, शाबाशी देना, है ना। जब कोई कभी कभी होता है आपको कोई शाबाशी देता है, पापा दादा कोई भी देगा तो क्या करते हैं आपका, है ना, पीठ थपथपाते हैं ना, तो उसका मतलब होता है पीठ थपथपाना, थपथपाना, है ना, पीठ थपथपाना, है ना। इसी तरह से आपका है चुगली करना, चुगली करना, तो चुगली करने के लिए क्या करते हैं हम, क्या कहते हैं, किसी के हम क्या करते हैं, कान भरना, है ना। क्या बोलते हैं, उसने उसके कान भर दिए, ऐसे भी बोलते हैं ना हम लोग, कान, है ना। क्या बोलेंगे हम लोग बताओ, कान भरना। इस तरह से हम इन वाक्यों को आप अ, मतलब अर्थों को भी हम वाक्यों में, मुहावरों में इनका प्रयोग कर सकते हैं। अब आपका अपठित गद्यांश, है ना। अपठित गद्यांश क्या होता है, मतलब कि इसका मतलब होता है वो गद्य का अंश जो कि हमने पहले ना पढ़ा हो, उसे हम बोलते हैं अपठित गद्यांश, है ना। तो इसके लिए हम क्या कहते हैं, विद्यार्थियों की जो समझ है कि उन्हें कितना ज्ञान है, उनको अपठित गद्यांश दिया जाता है, है ना। और इसके लिए आपको भाषा का ज्ञान भी होना चाहिए, आपको पढ़ना लिखना अच्छी तरह से आना चाहिए, है ना? तो इसके लिए हमने निम्नलिखित बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए गद्यांश को। पहले क्या करना चाहिए, गद्यांश को अच्छी तरह से पढ़कर समझ लेना चाहिए। मतलब आपको जो एग्जाम में दिया जाता है दिया जाता है तो हम दो तीन मिनट आपको पढ़ पढ़ने के लिए दस पंद्रह मिनट दिए जाते हैं ना तो आप उसको अच्छी तरह से उसको गद्यांश को पढ़ेंगे दो तीन बार। फिर आप क्या करना, जो गद्यांश में आई जो मुख्य बातें होती हैं उनके नीचे क्या करना चाहिए, हमें अंडरलाइन या रेखांकित कर लेना चाहिए, है ना। प्रश्नों के उत्तर गद्यांश पे आधारित होने चाहिए, आप उससे बाहर से नहीं लिख सकते, लेकिन जो गद्यांश में आपको दिया गया होता है उसी के आधार पर आप प्रश्नों के जो उत्तर है उन्हें लिखेंगे। उत्तर के अपनी भाषा अपनी भाषा में लिखने चाहिए, है ना। उत्तर जितना क्वेश्चन प्रश्न पूछा जाए उतना ही उत्तर लिखना चाहिए, है ना। जितनी बात पूछी जाती है उतना ही उत्तर लिखना चाहिए। अगर गद्यांश का शीर्षक पूछा जाए तो उसका एक छोटा और आकर्षक शीर्षक लिखना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि आप पूरा लंबा चौड़ा लिख लें, जितने कम शब्दों में आप उन उसका शीर्षक लिखोगे उतना ही वो आकर्षक वो होगा, आपको वो देखने में वो अच्छा लगेगा, है ना। तो वही उसका शीर्षक होना चाहिए, जो जिसमें हम क्या गद्यांश में जो मुख्य बातें आई होती है, है ना, उसी को हमने शीर्षक के रूप में लिखना चाहिए, ठीक है। अब आपका इसमें मैंने एक गद्यांश लिखा है, मैं पढ़ रही हूँ। बहुत समय पहले अयोध्या में एक राजा राज्य करते थे। उनके चार पुत्र थे, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। चारों भाइयों में राम सबसे बड़े थे, वे बहुत गुणवान थे, इसलिए प्रजा उनमें बहुत सॉरी उनसे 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 बहुत प्रेम करती है। राम का विवाह राजा जनक की पुत्री सीता से हुआ था। सीता भी बहुत गुणवती स्त्री थी। तो ये था आपका इसमें, है ना। तो इसमें दशरथ कहाँ के राजा थे, अभी हमने पढ़ा था, है ना। बताओ कहाँ के राजा थे दशरथ, कहाँ के राजा थे? अयोध्या के, है ना। तो आंसर लिखोगे दशरथ, दशरथ अयोध्या, अयोध्या के राजा थे। जितना प्रश्न में पूछा जाए आप उतना ही उत्तर लिखिए। दशरथ के पुत्रों के क्या नाम थे, है ना। तो आप लिखोगे दशरथ के पुत्रों, आप ऐसे नहीं कि आप वर्ड में लिखोगे, पूरा आंसर लिखना है आपको। दशरथ के पुत्रों के नाम क्या थे? राम, फिर कॉमा, आप कॉमाज वगैरह का भी आप ध्यान रखोगे, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न, शत्रुघ्न थे, ठीक है। प्रजा राम को क्यों प्रेम करती थी, है ना, है ना। प्रजा राम को क्यों प्रेम करती थी, क्यों करती थी? क्योंकि राम क्या थे, बहुत ज़्यादा गुणवान थे, इसलिए उनकी प्रजा उनसे बहुत प्रेम करती थी। तो आप लिखोगे राम क्या थे, बहुत गुणवान थे, गुणवान थे, है ना। इसीलिए फिर आप इसे आप आंसर पूरा लिखोगे, इसलिए प्रजा उनसे प्रेम करती थी, प्रेम करती थी, है ना। फिर आपका क्या, सीता किसकी पुत्री थी? पुत्री थी, अभी हमने पढ़ा था राम का विवाह राजा जनक की पुत्री सीता से हुआ था। तो सीता, आप केवल आपने इतना ही लिखना है, पूरा गद्यांश में से बच्चे क्या करते हैं, पूरा टिक लगा के लिख देते हैं, ऐसे नहीं लिखना है कि जितना क्वेश्चन में पूछा जाए उसका आंसर देना है। सीता जनक, राजा जनक की, राजा जनक की पुत्री थी, पुत्री थी, इस तरह से लिखना है। सीता, सॉरी हो गया, सीता किसकी पुत्री थी? सीता राजा जनक की पुत्री थी, है ना। फिर निम्नलिखित वाक्य, वाक्यांशों के लिए एक एक शब्द गद्यांश से छाट के लिखना है आपको। मैं आपको केवल एक शब्द लिखना है। जो सदा सत्य बोलता हो, कहाँ पे था ये आया था इसमें भी बताओ कहाँ पे था जो, जो सदा सत्य बोलता है? सत्यवादी। क्या है ये? इसके अंतर्गत आएगा सत्यवादी, है ना। वह पुरुष जिसमें गुण हो, है ना, तो अभी आया था गुणवान, वो तो नाम क्या थे? गुणवान थे, है ना। वह स्त्री जिसमें गुण हो, है ना, तो वो क्या हो जाएगी? गुणवान का क्या हो जाएगा? गुणवती हो जाएगा, है ना। निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखने हैं इसमें। प्रेम का क्या होगा आपका? घृणा हो जाएगा। प्रशंसा का निंदा हो जाएगा। इस तरह से आप अपने गद्यांशों को अपने एग्जाम में जब आता है आप उनको करोगे। धन्यवाद।